हेलो फ्रेंट्स सो आज हम बनाने वाले हैं गाय के पावले इसे गोपद भी कहते हैं इसे हम अपने घर के में डोर पे एजर आंगोली भी बनाते हैं हमारे घर के मंदिर में भी एजर आंगोली हम यूज करते हैं हमने यहां पर लिया है 6 mm का परल और यह कुछ रेट परल हमने लिया है सुई और वायर लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब पटन पर क्लिक करकर बैल आइकॉन को प्रेस करना न भूलिए जिससे आ आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी सब्सक्राइब करते हैं सबसे पहले तो मैंने छे मूती लिये हैं और इसका हमें एक सरकल बनाना है यह बहुत ही इजी है और बहुत ही कुईकली बन जाता है सो इस तरह से हम यह दो नॉट बान देंगे सिफ तीन स्टेप में हमारे पाउले आराम से बन जाते हैं सो इस तरह से मैंने इसे नॉट बान दी है अच्छी टाइट नॉट बानना है और दो मोतियों में से हम सुई को बहार निकालेंगे और फिर जो एक्स्ट्रा वायर है हम उसे कट करेंगे इस तरह से यह हमारा फर्स सर्कल बन गया है अब हम साथ मोति लेंगे साथ मोति लेने के बाद में हम इसे इस तरह से सेट करेंगे ऐसे रहेगा और फिर हम छे मोति लेंगे और छे मोतियों का वापस से एक सर्कल बनाएंगे जैसे हमने स्टार्टिंग में सर्कल बनाया था छे मोतियों का ऐसे हमें यह सर्कल बनाना है सो हम नीचे से उपर सुई को लेके जाएंगे और चार मोतियों में से हम सुई को बाहर निकालेंगे हमने तीन मोतियों में से सुई को बाहर निकाला है हमें एक और मोतियों में से सुई को बाहर निकालना है अब हमें ये दोनों सर्कल को जॉइन करना है हम ऐसे इसे जॉइन करेंगे और जॉइन करने के लिए हम एक रेड मूती लेंगे और रेड मूती के थुरू हम इन दोनों सर्कल को जॉइन करेंगे इस तरह से और फिर हम दूसरे सर्कल के चार मूतीयों में से सुई को बाहर निकालेंगे तो हम उपर से दो मूतीयों में से हमने सुई को बाहर निकाला है अब नीचे हम दो मूतीयों में से सुई को बाहर निकालेंगे यह वायर को टाइट रखने के लिए हम इस तरह से इसे गुमा रहे हैं वायर को अच्छे से टाइट रखना है जिससे हमारा शेप बहुत अच्छा हैगा अब हम दो मोतियों में से सुई को बाहर निकालेंगे नीचे के एक और एक मोति में से सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से अब हम यहाँ पे एक नॉट बांदेंगे अच्छे से टाइट नॉट बांदी है हमें और एक मोती और उपर जाके हम सुई को कट करेंगे यह हम वायर को कट करेंगे इस तरह से यह हमारा पहला पावलो बन गया है तो पावलो के सेट होते हैं चार पावलो का एक सेट होता है तो हमें तीन और पावलो बनाने हैं तो यह हमारा जो पावलो का सेट है वो बन गया है अब सेट के दोनों साइट पे हमें एक चेन बनानी है यह देखे कितना सुन्दर दिखता है अब चेंड बनाने के लिए हम यहाँ पे चार मोती लेंगे और एंड में जाके चार मोतियों का हम नॉट बनाएंगे हमें अच्छे से टाइट नॉट बननी है और दो बोतियों में से हम सुई को बाहर निकालेंगे और जो एक्स्ट्रा वायर है हम उसे कट करेंगे अब हम यहाँ पे तीन वायट मोती लेंगे और एक मोती हम पहले के राउंड का यूज करेंगे जिससे हमारा चार मोतियों को राउंड कंप्लीट होगा अब हम सुई को उपर की साइड लेकर रहेंगे सो हम दो मोतियों में से सुई को बाहर निकालेंगे ऐसे हमें तीन राउंड कंप्लीट करने हैं कि सेंटर के लिए हम एक वाइट एक गोल्डन और एक वाइट मोति लेंगे जिससे हमारा जो सेंटर में गोल्डन मोतियां पाएं सो हम गोल्डन मोति में से सुई को बाहर निकालेंगे अब हम यहां पे तीन गोल्डन मोति लेंगे और सेम उसी गोल्डन मोति में से हम सुई को बाहर निकालेंगे हम सेंटर में एक चार मोति का डिजाइन देंगे इसलिए हम यह गोल्डन मोति डाल रहे हैं अब नेक्स्ट हम तीन वाइट मूती लेंगे हम रिवर्स जाएंगे सो ये तीन मूती हम लेंगे और गोल्डन मूती में से हम सुई को बाहर निकालेंगे और उपर के साइड हम लेके जाएंगे और इसी तरह से हम ये पूरी जो चेन है वो कम्प्रीट करेंगे सो हमें से वही प्रोसेस फॉलो करनी है सो ये हमारी चेन अब रेड़ी है ऐसे हमें दो चेन बनानी है सो अब हम इसे सेट करते है सो इस तरह से ये पावला हम रखेंगे और दोनों चेन के बीच में हम इस तरह से पावला को सेट करेंगे सो अगर आपको ये मेरे पावले पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब मैं चैनल थैंकियो सो मच